नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं धनु लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के। अब तक हमारी बातचीत मेष लग्न से लेकर वृश्चिक लग्न पर्यंत बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को लेकर के हो चुकी है। प्रिय दर्शकों, मंगल धनु लग्न में सर्वाधिक कारक ग्रह है। ये लग्न अग्नि तत्व प्रधान लग्न है। धनु राशि गुरु की मूल त्रिकोण राशि है और इस लग्न में मंगल की जो राशि बनती है मेष, ये राशि पंचम स्थान की मालिक होती है, अर्थात त्रिकोण के स्वामी जिस भी भाव में जाकर के बैठेंगे निश्चय ही उस भाव के प्रभाव में वृद्धि करने वाले हैं। यानी कि देखा जाए तो धनु लग्न में मंगल का प्रभाव निश्चय ही श्रेष्ठ होने वाला है। कार्यक्रम प्रारंभ करूं उससे पूर्व कल के प्रश्न को ले लेते हैं। कल मैंने आप सबों को एक प्रश्न पूछा था, जन्म कुंडली में बुध यदि भाग्येश हो तो भाग्योदय का वर्ष कौन होगा? और मुझे यह जानकर खुशी हुई कि आप सभी दर्शकों को यह बात याद है कि मैंने दो भाग्योदय वर्ष बताया था, एक 22 और एक 32। और प्रिय दर्शकों, ये ऋषियों का मतांतर है, लेकिन दोनों ही मत है। 32 भी भाग्योदय का वर्ष है और 22 वर्ष भी, ये भी ऋषि मत है। अब सवाल ये उठता है, हम किसे माने? यहां पर ये ऋषियों का जो मतांतर है उसमें से अगर हमें जानना है कि हम किसे माने, तो यहां पर एक प्रमाण और है। वो प्रमाण यह है कि शास्त्र कहता है कि बुध अपने प्रभाव को, अपने फलाफल को तुरंत ही प्रदान कर देते हैं, क्योंकि ये बालक ग्रह है, ये बालक है, ये शनि की तरह वृद्ध नहीं है कि अपना प्रभाव बहुत विलंब से देता है, हर चीज में देरी कराता है। ये फलाफल चाहे अच्छा हो या बुरा, ये तुरंत ही करा देता है। तो 22वां वर्ष कहीं ज्यादा सटीक अनुभव में आता है कि क्योंकि ये बालक ग्रह है तो तुरंत ही भाग्योदय करा देगा। अब आइए देखते हैं कि पंचमेश मंगल इस लग्न में किस प्रकार का फल देंगे। यदि आपकी जन्म कुंडली धनु लग्न की है और आपके लग्न में बैठे हुए हैं मंगल, तो इसका मतलब है कि लग्न में मंगल का होना, पहले तो ये केंद्र त्रिकोण राजयोग बन गया, ऊपर से पंचमेश का लग्न में जाकर के बैठना जातक बुद्धिमान, विद्वान, नीतिवान, और बता दूं कि ऐसा जातक अपने बुद्धि के बल पर समाज में जाना जाएगा, यानी इसके व्यक्तित्व की पहचान इसकी बुद्धि में रहेगी। अपने बुद्धिमत्ता के कारण ये औरों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित कर लेगा। प्रिय दर्शकों, मंगल की एक राशि वृश्चिक राशि, इस लग्न में व्यय भाव का फल, लेकिन ये मंगल की मूल त्रिकोण राशि नहीं है, इस बात का ख्याल रखिए। तो मंगल की मूल त्रिकोण जो राशि है वो मेष राशि है, और मंगल अगर पंचमेश हैं और पंचमेश होकर के लग्न में बैठ जाएं तो ये निश्चय ही श्रेष्ठ फल देने वाले हैं। अर्थात मंगल जातक को जीवन काल में हर क्षेत्र में मंगल ही मंगल कराने वाले हैं। अब मंगल है अग्नि तत्व के, ये लग्न है अग्नि तत्व का, और वो पंचमेश होकर के लग्न में बैठे हैं। इस लग्न के जो जातक होते हैं धनु लग्न के, वो गुरु से प्रभावित होते हैं, वाणी उनकी साफ होती है, सत्य बोलने वाले होते हैं, मुंह पर बोलने वाले होते हैं, अपने लक्ष्य के प्रति सदैव समर्पित रहने वाले होते हैं। और लग्न में आकर के बैठ जाए मंगल तो मंगल भी पराक्रम है, मंगल भी तेज है। तो सीधी सी बात है कि ऐसे लोगों को अब किसी और राजयोग की आवश्यकता नहीं, ये अकेला एक ऐसा राजयोग है जो जीवन काल में जातक को सब कुछ प्रदान कर देगा और उसके पराक्रम से उसे प्राप्त हो जाएगा। देखा जाए तो ऐसा जातक थोड़ा जिद्दी, चिड़चिड़ा और गुस्सैल जरूर हो जाएगा, क्योंकि लग्न में अग्नि तत्व की प्रधानता हो जाएगी। जातक के व्यक्तित्व में तेज की वृद्धि अधिक होने के कारण जातक रूखा स्वभाव वाला या क्रोधी स्वभाव वाला कहा जाएगा, लेकिन इसके बावजूद कहूंगा कि यह जातक सर्वश्रेष्ठतम है। यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि और वो भी मित्र दृष्टि भूमि भवन वाहन के सुख पर है, तो सीधी सी बात है कि यह जातक अपने जीवन काल में चाहे जहां से भी हो भूमि भवन वाहन का सुख अवश्य अर्जित करेगा, अवश्य प्राप्त करेगा, उसे पाने से कोई नहीं रोक सकता। मां के साथ संबंध ठीक होंगे, मां सहयोगी होगी। हां, जातक का तीव्र स्वभाव, उग्र स्वभाव कई बार घर में कलह की स्थिति उत्पन्न करेगी, लेकिन जातक चूंकि बुद्धिमान बहुत है, अतः अपनी बुद्धि से हर परिस्थिति को संभाल लेगा। सातवीं दृष्टि बुध की राशि पर पड़ने वाली है और सप्तम भाव पर पड़ने वाली है। जातक जन्म लग्न से मांगलिक है, अतः सप्तम भाव पर दृष्टि पड़ने के कारण दाम्पत्य जीवन में प्रारंभिक कुछ परेशानी, लेकिन बाद में हर कुछ ठीक, यानी कोई ऐसी बहुत बड़ी समस्या नहीं होने वाली है। अष्टम स्थान पर नीच की दृष्टि पड़ने वाली है और नीच की दृष्टि अष्टम स्थान पर होने के कारण कहीं ना कहीं एक समस्या जातक के जीवन काल में देखने को मिलेगी कि जातक अपने जल्दबाजी से कुछ नुकसान करेगा, लेकिन उसकी भरपाई वो खुद अपने ज्ञान से कर लेगा, अतः इससे भी कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। यहां पर मंगल जाकर के कुंडली के द्वितीय भाव में बैठ जाएं तो उच्च राशि में होंगे, यानी कि ज्ञानेश का द्वितीय भाव में होना, धन भाव में होना अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति, क्योंकि ये उच्च राशि में बैठे हुए हैं, 28 अंश तक उच्च के रहेंगे और इस अवस्था में जातक को अचल संपत्ति, पैतृक संपत्ति बड़ी मात्रा में प्राप्त कराएंगे। नौकर चाकर, ये सारे सुख जातक को जीवन काल में मिल जाएगा। मंगल चूंकि तेज हैं और नेत्र में होता है तेज, उच्च राशि में बैठ करके द्वितीय भाव में बैठे हैं, अगर राहु अथवा शनि से संबंध बना ले अथवा राहु अथवा शनि की दृष्टि इन पर पड़ जाए तो उस अवस्था में नेत्रजन्य विकार अवश्य प्रदान कर देंगे। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से अपने ही घर को यानी ज्ञान भाव को देखेंगे, उच्च में बैठ करके अपने घर को देख रहे हैं, अतः कहना ही क्या, जातक ज्ञान और संतान से परिपूर्ण होने वाला है, इनका सुख जातक को बड़ी मात्रा में प्राप्त होगा। यहां बैठे मंगल अपनी सातवीं नीच दृष्टि से अष्टम स्थान को देखेंगे तो ये सामान्य मारक भाव वैसे तो बनेगा यहां पर, और उस अवस्था में आपको बता दूं कि जातक के स्वास्थ्य में जैसे फोड़ा फुंसी, व्रण, घाव, चोट चपेट की घटना जीवन काल में होती रहेगी। यहां बैठे मंगल की आठवीं दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी, अतः कहना ही नहीं कि जातक जन्मजात bhagywan होगा और भाग्य से उसे सब कुछ सहज और सुलभ प्राप्त हो जाएगा। आ जाइए कुंडली के पराक्रम भाव में, शत्रु राशि में आकर के बैठे हैं मंगल, चूंकि वो ज्ञानेश होकर के बैठे हुए हैं, अतः एक बात तो तय है कि जातक बुद्धिमान और ज्ञानवान तो होगा, धनु लग्न का है तो अपने लक्ष्य के प्रति समर्पित होगा। और बता दूं कि कुंभ राशि में आकर के मंगल बैठे हैं और बैठ करके भाग्य भाव और कर्म भाव को देख रहे हैं, साथ ही साथ ऋण भाव को। अब शनि के साथ अगर तात्कालिक शत्रुता बन जाती है तो कष्ट होगा। सबसे पहले तो भाई बहनों के साथ संबंध खराब कराएगा, साथ ही साथ जातक कोई काम प्रारंभ करके इतना धीमा रफ्तार ले लेगा कि काम आगे बढ़ ही ना पाए। क्षमता है, कार्य कर सकता है, सफलता ले सकता है, लेकिन जातक का पराक्रम बहुत धीमा होगा, किसी भी चीज को बहुत देर तक सोचेगा, इसके चलते सफलता में विलंब और परेशानी उत्पन्न होगी। यह तब होगा जब शनि के साथ तात्कालिक शत्रुता बना ले। अगर शनि के साथ तात्कालिक शत्रुता नहीं है, पुनः बता देता हूं, जिन लोगों को, जो नए लोग हैं यहां पर देख रहे हैं, जिनको याद नहीं है, तात्कालिक शत्रुता बस इतना ही देखना है कि यहां पर बैठे हैं मंगल, तो शनि अगर यहां, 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 यानी तीन घर आगे अथवा तीन घर पीछे, यहां, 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 यहां और यहां, तीन घर आगे और तीन घर पीछे, ये तात्कालिक मित्रता होती है और बाकी के बीच में जितने भी घर बचे वो तात्कालिक शत्रुता होती है। एकदम आराम से ये याद हो जाएगा। तीन घर पीछे, तीन घर आगे तात्कालिक मित्रता, बीच में जितना घर बचा तात्कालिक शत्रुता। तो तात्कालिक मित्रता में शनि के साथ हैं तो फिर उस अवस्था में जातक को, जो कि मंगल की दृष्टि ऋण भाव पर पड़ेगी, पुनः दोहरा देता हूं, बार बार अभी दोहराता रहूंगा, ऋण नहीं देना है, कभी किसी को भूले से नहीं देना, क्योंकि दिया हुआ पैसा नहीं लौटेगा, आप पैसा दे करके फंस जाएंगे, बर्बाद होंगे। अतः भूल से भी अपने पैसे किसी को मत दीजिए। यहां बैठे मंगल भाग्य भाव पर दृष्टि डालेंगे तो जातक अपने पराक्रम से अपने भाग्य का निर्माण करेगा। चूंकि मित्र दृष्टि पड़ रही है, भले वो शत्रु की राशि में बैठे हैं, लेकिन मित्र दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ रही है, अतः जातक का भाग्य सदैव जातक का साथ देगा। जातक धार्मिक कृत्य करने वाला होगा, धार्मिक होगा, पिता का सम्मान करने वाला होगा। चूंकि मंगल की आठवीं दृष्टि और वो ऐसी दृष्टि जहां वो दिग्बली होते हैं, अति विशिष्ट कारक होते हैं, दसम भाव पर पड़ रही है, अतः सरकार से, राज्य से, प्रशासन से, पिता से, हर क्षेत्र से जातक को सुख प्राप्त होने वाला है। आ जाइए कुंडली के सुख भाव में, पंचमेश जाकर के केंद्र में बैठे और यहां पर चौथे पांचवे का संबंध सबसे बढ़िया। पहले तो ये बन गया केंद्र त्रिकोण राजयोग और यहां पर मित्र घर, घर में होने के कारण, अति मित्र राशि में होने के कारण ये जातक को जीवन काल में सभी सुख देंगे। लेकिन ध्यान रखिए, मीन राशि जल तत्वीय राशि है और मंगल जल तत्व के नहीं है, अतः यहां पर जाकर के पहले प्रारंभ में वो थोड़ा कष्ट उत्पन्न करेंगे, मां के साथ मतभेद कराएंगे, घर में कलह की स्थिति लाएंगे, लेकिन बाद में धीरे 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 वहां की स्थिति में वो रम जाएंगे और फिर जातक को सारे सुख प्रदान कर देंगे। यहां बैठे मंगल अपनी चौथी दृष्टि से सप्तम भाव को, सातवीं दृष्टि से कर्म स्थान को और आठवीं दृष्टि से आय भाव को देखेंगे। अतः चूंकि वो मित्र राशि में बैठे हैं, अच्छी स्थिति में बैठे हैं और वहां से बैठ करके सप्तम को देखेंगे, तो जैसा कि मैंने कहा ये जल तत्वीय राशि है, वो अग्नि तत्व के हैं। प्रारंभ हर चीज थोड़ी परेशानी से होगी, लेकिन बाद में सब कुछ ठीक हो जाएगा। पहले दाम्पत्य में थोड़ा मतभेद उत्पन्न करेंगे, लेकिन बाद में ठीक। कर्म क्षेत्र पर उनकी दृष्टि पड़ेगी, कार्य क्षेत्र में हर तरफ से लाभ, भूमि भवन वाहन का लाभ जातक अपने बदौलत करेगा, किसी का सहयोग नहीं लेगा, बल्कि अपने परिवार को यह सारा सुख अपने से प्रदान करवाएगा, उपलब्ध करवाएगा। यहां बैठे मंगल आठवीं दृष्टि से प्रॉफिट हाउस को देखेंगे, शुक्र की राशि को देखेंगे और आपको मैं बता दूं कि ये आय के लिए बेहद श्रेष्ठ होने वाला है, यानी जातक के जीवन काल में आय की कमी कभी नहीं होने वाली है। अब आ जाइए कुंडली के पंचम स्थान में। चूंकि पंचम स्थान तो उन्हीं की राशि है और यहां पर वो अत्यंत श्रेष्ठ फल देंगे, क्योंकि पंचमे से यदि पंचम भाव में बैठ जाए तो कहना ही क्या। ऊपर से अगर इस मंगल पर गुरु की दृष्टि पड़ जाए तब तो जातक अत्यंत बुद्धिमान, ज्ञानवान, वाक चातुर्य और बात से अपने किसी को भी सहमत करा लेने वाला होगा। वाणी ऐसी होगी कि बड़ी तीव्र वाणी वाला होगा, बुद्ध वाणी के कारक हैं, लेकिन अगर मंगल ज्ञान पर प्रभाव बना लें तो जातक किसी भी बात को अपने ही तरीके से सिद्ध करता है, चाहे वो कुतर्क ही क्यों ना हो। तो यहां बैठे मंगल जातक को मेडिकल के क्षेत्र में, वकालत के क्षेत्र में या ऐसे क्षेत्र जहां परामर्श देना हो वहां विशेष सफलता दिलाने वाले हो जाएंगे। जातक ज्योतिषी बन सकता है, उच्च कोटि का ज्ञानवान वो बन सकता है। औषधि या औषधि का जानकार बन जाए यदि गुरु की दृष्टि यहां बैठे मंगल पर पड़ जाए। मंगल यहां बैठ करके अपनी नीच दृष्टि अष्टम स्थान पर डालेंगे तो वैसे अष्टम स्थान पर दृष्टि पड़ने से कोई दिक्कत नहीं। ज्ञान भाव में बैठ करके आध्यात्म भाव को देखेंगे और आध्यात्म भाव को देख करके आध्यात्मिक उन्नति की तरफ प्रयास तो करना चाहिए, लेकिन नीच दृष्टि है अतः उसमें कमी पाई जाएगी, थोड़ी कमी होगी। स्वास्थ्य में विशेष रूप से थोड़ी चोट चपेट की घटनाओं का कई बार डर बना रहता है। ऊपर से अगर यहां पर शनि अथवा राहु बैठे हों तो दुर्घटना की संभावना बढ़ जाएगी। यहां बैठे मंगल की सातवीं दृष्टि आय पर और आठवीं दृष्टि व्यय पर, जो कि खुद इन, उन्हीं की राशि है। अपने ही घर से बैठ करके व्यय भाव को देखेंगे तो प्रायः उनका प्रयास यही होगा कि आपका व्यय सत्कार्यों में, सही कार्यों में और आपके हित जहां पर, आपका जहां पर हित होता हो उन्हीं जगह पर खर्च कराए। आय के रास्ते वो सदैव बना करके रखेंगे और जातक अपने ज्ञान के बदौलत आय जीवन में प्राप्त करता रहेगा, यानी आय की कमी नहीं होने वाली है। ऋण भाव में आ जाइए, शुक्र की राशि में आकर के बैठे हैं, शुक्र के साथ अगर तात्कालिक मित्रता बना लेते हैं तो उस अवस्था में जातक कह सकता हूं कि शत्रुहंता होगा, शत्रु पर सदैव विजय पाने वाला होगा, हालांकि फसादी होगा, लड़ाई झगड़ा में विशेष रुचि रखने वाला होगा, बेवजह के चक्करों में पड़ जाएगा, किसी और के झगड़े सुलझाने में खुद अपने आप को परेशानियों में डाल लेगा। लेकिन इसके बावजूद कहूंगा कि जहां से लोगों को नुकसान होता हो वहां से भी लाभ ढूंढ लाएगा। यानी जातक अत्यंत बुद्धिमान, क्योंकि ज्ञान भाव का मालिक जाकर के शत्रु भाव में बैठा है तो शत्रुओं के बीच से भी अगर या शत्रुओं से भी लाभ निकाल ले तो वो जातक ये होगा। यहां बैठे हैं मंगल, ऋण खूब लीजिए, ऋण दीजिए मत। यहां बैठे मंगल की दृष्टि भाग्य भाव पर, व्यय पर और लग्न पर पड़ेगी तो बहुत श्रेष्ठ है। चूंकि शुक्र के साथ अगर तात्कालिक मित्रता हो जाए तो भाग्य की जबरदस्त वृद्धि, व्यय भी करवाएंगे, लेकिन वो व्यय चूंकि अगर शुक्र के साथ तात्कालिक मित्रता है तो व्यय फिर भी बहुत हद तक सही काम में होगा। लेकिन अगर ये पीड़ित हो जाएं, यानी तात्कालिक शत्रुता बना लें, हर हाल में पहले तो ये विपरीत राजयोग बनाएंगे, ये तो आप सभी जानते हैं, क्योंकि दो स्थान का स्वामी होकर के दो स्थान में बैठा है। कई बार लोग पूछते हैं इसका अर्थ क्या हुआ, तो इसका अर्थ यह हुआ कि बुरे से बुरा कट गया तो फिर क्या बचा, तो अच्छा, तो यहां बैठ करके वो रिजल्ट अच्छा करने लगते हैं। लेकिन हां, परिस्थितियां पहले विपरीत कराते हैं और इसके बाद ही श्रेष्ठ लाभ देते हैं। तो यहां बैठे मंगल की दृष्टि व्यय भाव पर और लग्न पर पड़ेगी। अगर तात्कालिक मित्रता में है तब तो हर तरफ से श्रेष्ठ लाभ दिलाएंगे, तात्कालिक शत्रुता में आ जाएं तो फिर परेशानी उत्पन्न करने लगेंगे, ऋण इतना दे देंगे कि निकल नहीं पाए। अब यहां बैठे मंगल वालों को विशेष रूप से धनु लग्न के जो लोग हैं उनको समझा देता हूं कि अगर आप किसी कारणवश कर्ज में हैं, अपनी संपत्ति बेचकर, अपना कुछ धन बेचकर या कोई चीज हटा करके ऋण उतारना चाहते हैं, तो मेरी एक बात मान लीजिए, ये करके आप अपना ऋण मत उतारिए, क्योंकि आपका ऋण वैसे भी नहीं उतरेगा, आप फिर ऋण में आ जाएंगे। तो कम से कम अपनी प्रॉपर्टी मत बेचिए, प्रयास कीजिए, क्योंकि आप धनु लग्न के हैं, प्रयत्न करेंगे ऋण से मुक्ति मिल जाएगी। ऋण मत उतारिए, ऋण उतारने के लिए विशेष रूप से अपनी संपत्ति को मत बेचिए। औने पौने में बेच करके कई बार लोग परेशान हो जाते हैं, क्योंकि धनु लग्न के हैं, दूसरों की बात बर्दाश्त नहीं होती। ऋण जिसका लिया है अगर उसने आकर के एक बार भी बोल दिया तो इनका, इनके पास जो है वो बेच करके पहले तुम अपना ले जाओ, और इस अवस्था में नुकसान कर लेंगे, तो ऐसा मत करिए, ये नुकसान है आपके लिए।
आ जाइए सप्तम भाव में, पत्नी की राशि में आकर के ज्ञानेश होकर के बैठे हैं। कई बार ये संतान के साथ समस्या खड़ी कर देते हैं। पहले तो संतान होने में दिक्कत और कई बार फिर संतान होने के बाद संतान के साथ मतभेद, संतान के साथ परेशानी उत्पन्न कर देते हैं। लेकिन ये ध्यान रखा जाए कि बुध के साथ अगर ये मंगल तात्कालिक मित्रता वाली अवस्था में बैठ जाए तो फिर कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं होने वाली है। यहां बैठे मंगल कर्म स्थान पर, जो कि अति विशिष्ट कारक जहां पर होते हैं वहां दृष्टि, लग्न पर और धन पर उच्च की दृष्टि डालने वाले हैं, अतः बहुत श्रेष्ठ लाभदायी बनने वाले हैं। यहां बैठे मंगल अगर तात्कालिक मित्रता में है तो कार्य क्षेत्र में सफलता, व्यापार में सफलता, पत्नी के साथ संबंध श्रेष्ठ, लेकिन चिड़चिड़ापन और मतभेद जीवन पर्यंत बना रहेगा दोनों के बीच। यहां बैठे मंगल लग्न पर दृष्टि डालेंगे तो दृष्टि का प्रभाव और ज्यादा होगा और जातक के अंदर धैर्य की बहुत कमी हो जाएगी। जातक जिद्दी होगा, जातक उग्र होगा, जातक अपनी बात मनवाने के लिए हर सीमा पार करने को तैयार रहेगा, यानी मैंने जो कहा वही सही। धन भाव पर दृष्टि पड़ रही है, अतः अचल संपत्ति जातक को जीवन काल में खूब प्राप्त होती है और कई क्षेत्रों से प्राप्त होती है। आज आइए कुंडली के अष्टम स्थान में नीच राशि में यहां पर बैठे हैं। नीच राशि में अष्टम स्थान में नीचत्व तो भंग हो जाता है, लेकिन इसके बावजूद सावधान कराना चाहूंगा, ये स्वास्थ्य के लिए ठीक होते मैंने नहीं देखा है। ऐसे जातक को गाहे बगाहे परेशानी होती रहती है। भाई के साथ, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध खराब होते रहते हैं। पराक्रम की कमी जातक के अंदर पाई जाती है। ऐसा जातक जमीन से संबंधित कोई काम करे अथवा जमीन इत्यादि खरीद ले तो पैसे फंसते ही फंसते हैं। इस बात का आपको ख्याल रखना है। यहां बैठे हैं मंगल, नीच भंग है, ये नीच भंग राजयोग है, विपरीत राजयोग है। फिर भी सावधान करूंगा कि जमीन इत्यादि के कार्यों में सोच समझ करके काम करें, वरन अगर आप वहां से बड़ा पैसा कमाना चाहते हैं तो बिचौलिया बन जाइए, किसी का जमीन बिकवा दीजिए, बीच के पैसे कमा लीजिए, खरीदिए मत, बिचवा करके कमा लीजिए। यहां पर बैठे हैं मंगल, चोट चपेट एक्सीडेंट कराएंगे, शत्रु मत बनाइए, क्योंकि शत्रु बना तो पीठ पर वार करेगा, सो बचिए, शत्रुता पालना आपके लिए ठीक बिल्कुल नहीं है। यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि लाभ भाव पर पड़ने वाली है, तो बुरे से बुरे परिस्थिति से भी दिमाग लगा करके, जुगाड़ लगा करके, अपने बुद्धि का प्रयोग करके आप धन निकाल लेंगे। धन भाव पर उनकी दृष्टि है, अतः मैंने कहा कि खरीदना है तो अपने लिए, बेचने के लिए अगर खरीदना चाहते हैं तो मत खरीदिए। वैसे जमीन खरीदने से पहले, अचल संपत्ति खरीदने से पहले थोड़ा विचार कर लीजिए, क्योंकि कई बार संपत्ति फंस जाती है, अतः किसी और के नाम पर लीजिए, ज्यादा बेहतर होगा। यहां बैठे मंगल की दृष्टि पराक्रम भाव पर, शत्रु दृष्टि पड़ रही है, थोड़ी थोड़ी सी परेशानी वाली है ये स्थिति। नीच राशि में बैठकर शत्रु राशि को देखेंगे, छोटे भाई बहनों के साथ संबंध तो पक्का खराब करा देंगे, वहां से आपको केवल और केवल परेशानी ही मिलेगी।
अब आ जाइए कुंडली के भाग्य भाव में। यहां पर मंगल अत्यंत श्रेष्ठ है, हर प्रकार का लाभ देने वाला है। चूंकि त्रिकोण का मालिक होकर के त्रित्रिकोण में बैठा है, ज्ञान का मालिक होकर के उच्च ज्ञान में बैठा है, ज्ञान का मालिक होकर के संतान का मालिक होकर के धर्म भाव भाग्य भाव में बैठा है, अतः जातक को यह हर सुख प्रदान करने वाला है। जातक के जीवन काल में हर सुख बड़ी सहज और सुलभ अवस्था में मिलेगी। अगर यहां बैठे मंगल के पास अंश बल हो, यानी उनकी डिग्री अच्छी हो, तो फिर आपको कोई दूसरा राजयोग ढूंढने की आवश्यकता नहीं। अकेला ये मंगल आपके जीवन काल में हर सुख आपको प्रदान कर देंगे। चूंकि यहां बैठे मंगल सिंह राशि में बैठे हैं, अग्नि तत्व की राशि में बैठे हैं, खुद अग्नि तत्व के हैं, अतः उनका तेज बहुत जबरदस्त होगा और ये जातक का भाग्य सदैव जातक से चार कदम आगे चलने वाला होगा। यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि व्यय भाव पर पड़ेगी जो अपने ही घर पर है, अतः जातक धार्मिक कृत्य करने वाला होगा, धार्मिक कृत्यों में व्यय करने वाला होगा और ये बहुत श्रेष्ठ है, मैं कह सकता हूं जबरदस्त है। शत्रु दृष्टि जरूर है पराक्रम भाव पर, लेकिन इसके बावजूद कहूंगा जातक को पराक्रम कराने वाला होगा। जातक के भाई बहनों के साथ संबंध तो खराब होंगे, लेकिन जातक के छोटे भाई बहन जातक से लाभान्वित होते रहेंगे। आठवीं दृष्टि मित्र दृष्टि भूमि भवन वाहन पर पड़ रही है, अतः ये कह समझ लीजिए कि आपके भाग्य में है बड़ी मात्रा में भूमि हो आपके पास, भवन हो आपके पास, इत्यादि मंगल से संबंधित चीजें खूब हो आपके पास। कर्म स्थान में जहां पर यह मंगल दिग्बली होते हैं, वैसे तो देखा जाए तो अब अपने घर से छठवें आठवें का संबंध बनाएंगे, लेकिन इसके बावजूद कहूंगा ये केंद्र में है और केंद्र त्रिकोण राजयोग है, अतः षडाष्टक योग से डरने की आवश्यकता नहीं। बुध के साथ अगर इन्होंने तात्कालिक मैत्री बना ली तो कार्य क्षेत्र में जबरदस्त जबरदस्त लाभ आपको देंगे। पिता से लाभ, सरकार से लाभ, राज्य से लाभ, प्रशासन से लाभ, राजनेताओं से लाभ आपको दिलाते रहेंगे। ऐसा जातक व्यापार करे, कंस्ट्रक्शन से संबंधित काम करे, ईंट भट्ठा इत्यादि से संबंधित काम करे, व्यापार के मामले में वो महारथी होगा। नुकसान सिर्फ एक चीज के चलते हो सकती है, उसकी वाणी के चलते, उसके जिद के चलते, उसके धैर्य विहीनता के चलते, उसके गुस्सा के चलते। अगर ये चीजें वो जातक कंट्रोल कर ले, कहीं समस्या नहीं। यहां बैठे मंगल जातक को उच्च कोटि का विद्वान बनाएंगे, वणिक बनाएंगे। बिजनेस भी वो कैसा करेगा, चूंकि ज्ञानेश होकर के कर्म भाव में गए हैं तो वो जानता है उसे क्या करना है और जो भी वो काम करेगा वो सदैव अपने लाभ को ध्यान में रख करके करेगा। ऐसा जातक अगर सरकारी नौकरी में रहे तो ठीक, अगर व्यापार करे तो व्यापार में उसका हाथ पकड़ने वाला कोई नहीं होगा, वो व्यापार में जबरदस्त लाभ करेगा। और अगर मैंने जैसा कहा कि तात्कालिक मैत्री बुध के साथ हो जाए तो कहना ही नहीं। यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि लग्न पर पड़ेगी, तो वही बात मैं कहूंगा कि लग्न पर दृष्टि पड़ने के कारण जातक के अंदर धैर्य की कमी होगी, धैर्य विहीन हो जाएगा, जल्दबाज प्रवृत्ति का होगा, कोई भी निर्णय तुरंत लेकर के बाद में पछताने वाला होगा। सो मैं बार बार कहूंगा कि यहां बैठे हैं मंगल तो वो अति विशिष्ट कारक हैं, आपको सब कुछ देने वाले हैं। बस धैर्य रख करके हर कदम फूक फूक करके और हर चीज को पहले से तैयार करके आगे बढ़िए, सफलता आपके जीवन काल में साथ साथ बल्कि आपसे चार कदम आगे जाएगी। चूंकि यहां बैठे हैं मंगल तो उनकी सातवीं दृष्टि चौथे भाव पर भूमि भवन के सुखों पर पड़ेगी। ये सारे सुख जातक को प्राप्त होंगे, माता पिता का सुख प्राप्त होगा। हालांकि जातक कई बार माता पिता का अपमान करने वाला होगा, माता पिता का अपमान करेगा, लेकिन ऐसा आप करते हैं, छोटे भाई बहनों का अपमान करते हैं तो कहीं ना कहीं अपने मंगल को कमजोर करेंगे और ऐसा करके दिग्बली अति विशिष्ट मंगल का प्रभाव कम कर लेंगे। यहां बैठे मंगल की अपनी आठवीं दृष्टि अपने ही घर पर पड़ने वाली है। ये बहुत श्रेष्ठ है। जातक ज्ञानवान, बुद्धिमान, संतानवान, संतान सुख, संतान से सुख प्राप्त करने वाला होगा। आ जाइए लाभ भाव में। यहां बैठे हैं मंगल तो कहना ही क्या, चूंकि वो ज्ञानेश हैं, ज्ञानेश होकर के लाभ भाव में बैठे हैं तो जातक अपने ज्ञान के बदौलत लाभ पाने वाला है। ऐसा जातक अपने जीवन काल में पैसे के लिए नहीं तरसेगा, पैसा चाहे जहां से आए आता रहेगा, क्योंकि लाभ भाव में बैठ करके वो उच्च दृष्टि धन भाव पर डालेंगे, ज्ञान भाव पर और ऋण भाव पर। तो ऐसा जातक ऋण लेकर के भी जबरदस्त कह सकते हैं कि इन्हीं के लिए कहा गया है कि ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत। ये ऋण लेकर के भी घी पीने वाले होंगे और इनको सूट भी करेगा। ये खूब ऋण ले लें, ऋण से दिक्कत नहीं, बस इतना ध्यान रखें कि चंद्रमा की स्थिति को देखकर, अगर चंद्रमा पीड़ित हो तो ये मंगल कहीं ना कहीं धैर्य की कमी तो ले ही आ देते हैं, और अगर चंद्रमा कमजोर तो फिर जातक अपने गलत निर्णयों के कारण सब कुछ नुकसान करेगा। शुक्र के साथ अगर तात्कालिक मैत्री मंगल की हो जाए तो फिर जातक के जीवन काल में पैसे की कभी कमी नहीं रहने वाली है। पैसे के कारण आपका कोई काम नहीं रुकने वाला है। शाम तक पैसे नहीं है, सुबह तक जरूरी है, कहीं ना कहीं से आ ही जाएगा, आपका काम नहीं रुकेगा। क्योंकि उनकी दृष्टि धन भाव पर उच्च दृष्टि है, अतः अचल संपत्ति खूब प्राप्त कराते हैं, धन धान्य खूब आपके पास होता है। ज्ञान भाव और ऋण भाव पर दृष्टि होने से ज्ञान और संतान, मुख्यतः संतान में थोड़ी समस्या प्रारंभ में होती है, लेकिन बाद में सब ठीक। ऋण भाव पर दृष्टि पड़ने के कारण ऋण से संबंधित समस्या में अगर आप फंस भी जाते हैं तो डरिए मत, घबराइए मत, यह आपके लिए श्रृंगार है। आ जाइए कुंडली के बारहवें भाव में, मंगल यहां पर विपरीत राजयोग बना लेंगे और स्वगृही होकर के बैठे हैं, ज्ञानेश होकर के जाकर के कुंडली के बारहवें भाव में स्वगृही होकर के बैठे हुए हैं। अब यहां पर बैठे हैं तो मैं कहूंगा कि अपने पैसे थोड़े बहुत ऋण में जाते हैं, जाने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। घर परिवार भाई बहन पर जाते हैं, जाने दीजिए, अन्यथा आपके पैसे पक्का है दवा में जाएंगे, कोई रोक नहीं सकता। धर्म में जाने दीजिए, आध्यात्म पर जाने दीजिए, पूजा पाठ पर जाने दीजिए, यही आपके धन का सही सही उसके मायने हैं। अन्यथा लिख लीजिए कि आपका पैसा, आपका मेहनत का, आपकी मेहनत की जो कमाई है वो डॉक्टर के यहां आप दे रहे होंगे। मैं डॉक्टर के यहां देने से मना नहीं करता, लेकिन मैं ये जरूर कहूंगा कि आपका पैसा केवल और केवल दवा में जाएगा, और दवा में जाएगा तो केवल पैसे नहीं, शरीर की भी क्षति होती है।
लड़ाई झगड़े से दूर रहिए, किसी के किसी के पचड़े में न फंसिए, आपके लिए बिल्कुल उचित नहीं है। यहां बैठे मंगल की चौथी दृष्टि पराक्रम पर है, तो पराक्रमी तो आप हैं, लेकिन आप अपना पराक्रम अपने हित में यूज कीजिए, अपना पराक्रम धर्म में लगाइए, अपने सत्कर्म में लगाइए, अपने परिवार अपने खानदान को बढ़ाने में लगाइए, किसी और के पचड़े को सुलझाने में मत लगाइए। यहां बैठे मंगल की दृष्टि ऋण भाव पर है, ऋण से आपको डरने की जरूरत नहीं, ऋण में फंसेंगे अवश्य, लेकिन डरिएगा मत, कुछ होगा नहीं। सप्तम और सप्तम भाव पर दृष्टि है, आप मांगलिक हैं, पत्नी के साथ संबंध ठीक रखिए, पत्नी का सम्मान कीजिए, पत्नी की बातों को मानिए, तो व्यापार में कोई समस्या नहीं होगी, व्यापार में कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्रिय दर्शकों, धनु लग्न में मंगल सीधी सी बात है सर्वथा कारक ग्रह होते हैं, तो इसका मतलब है कि अगर वो एक अच्छे अंश पर बैठे हुए हों, शुभ ग्रह से दृष्ट हो, गुरु गुरु इत्यादि ग्रहों से वो अगर दृष्ट होते हैं, तो आपके जीवन काल में अकेला एकमात्र यह ऐसा राजयोग हो जाएगा जो हर सुख आपको प्रदान कर देगा, क्योंकि वो ज्ञान के मालिक हैं और ज्ञान का मालिक कहीं भी जाकर के बैठेगा तो उस भाव से संबंधित कमियां भी होंगी, तो जातक अपने ज्ञान से उसे दूर कर लेगा। यानी मैं कह सकता हूं कि इस लग्न में मंगल का श्रेष्ठ प्रभाव देखने को मिलेगा। अब बारी आती है कि मंगल का रत्न मूंगा कहां कहां धारण किया जाए, तो कुछ विशेष परिस्थितियों को छोड़कर वैसे तो मैं कहूंगा हर भाव में मंगल का रत्न धारण कर लिया जाए। जैसे यहां पर आ जाइए, यहां पर मंगल शत्रु घर में है, लेकिन इस भाव में मंगल कारक होते हैं। अगर मंगल शनि के साथ तात्कालिक मैत्री में हो तो मैं मूंगा पहनने से आपको मना नहीं करूंगा। आ जाइए यहां पर, यहां पर भी मंगल अष्टम स्थान में बैठे हैं, लेकिन उनका नीच भंग हो रहा है, और अगर चंद्रमा केंद्रगत हैं तो आप मूंगा पहन लीजिए, परंतु अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। अगर ब्लड संबंधित, रक्त संबंधित कोई दोष है तो फिर मूंगा मत पहनिए। ऋण भाव में बैठे हैं आप, ऋण में इतना फंस गए हैं कि अब आपको निकलने का कोई चारा नहीं दिखता, तब फिर मूंगा को उतार दीजिए। या फिर आपके पैसे बहुत डूब गए हैं तो फिर मूंगा मत पहनिएगा, अथवा मूंगा उतार दीजिए पहने हैं तो, अन्यथा बाकी हर हाल में मूंगा पहनिए, मैं मूंगा पहनने से रोकूंगा नहीं। यहां बैठे हैं मंगल, स्वगृही हैं, अगर आप धार्मिक प्रवृत्ति के हैं, धर्म कर्म करने वाले हैं, धर्म पर आपका व्यय है, दवा में पैसे नहीं जा रहे हैं, तो यहां बैठे हैं मंगल, तब भी मूंगा पहनिए। तो प्रिय दर्शकों, आज हमने जाना धनु लग्न के बारहों भाव में मंगल के प्रभाव को। आज के लिए बस इतना ही। अब हम मंगल के प्रभाव को अगले सप्ताह यानी कि मकर, कुंभ और मीन, इन तीन राशियों में मंगल के प्रभाव को अगले सप्ताह में जानेंगे। जाते जाते आप सबों से कल के लिए एक प्रश्न पूछ लेता हूं। आज बात गुरु के लग्न की हुई है, तो आप जरा बताइए कि गुरु धनु राशि में कितने अंश तक, गुरु धनु राशि में कितने अंश तक मूल त्रिकोण के होते हैं?
धनु राशि में कितने अंश तक मूल त्रिकोण के होते हैं? आशा करता हूं कि ये कठिन नहीं है, बहुत सरल है, आप लोगों को याद होगा। पुनः कहूंगा कि इधर उधर से झांक ताक करके बताने से अच्छा है कि सोच करके दिमाग पर जोर डाल करके दीजिए जवाब। अगर न भी आता हो कोई बात नहीं, कल देखिए, कल आपको सदा के लिए याद हो जाने वाला है। तो आज के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए। कल आप सबके सम्मुख एक नए विषय के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।